आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें। आज हम करने जा रहे हैं हमारी छठी क्लास की वर्कशीट, जो कि है HINDI की, और आज हमारी वर्कशीट का नंबर है पंद्रह और हमारी तारीख है आज 17 नवंबर। तो चलो देखते हैं आज की क्या खास बातें हैं हमारी वर्कशीट में। आज हम करने जा रहे हैं हमारी बसंत की पुस्तक के पार्ट पाँच को, जो एक निबंध के रूप में है, यानी कि निबंध विधा है और नाम है अक्षरों का महत्व और हमारे लेखक का नाम है गुणाकार मूले। ये महत्वपूर्ण बात है जो हमें ध्यान में रखनी है। पाठ का नाम, पाठ की विधा और लेखक का नाम। अब पढ़ते हैं आगे। अक्षरों की कहानी। यह पुस्तक अक्षरों से बनी है। सारी पुस्तकें अक्षरों से बनी हैं। तरह तरह की पुस्तकें, तरह तरह के अक्षर। दुनिया में अब तक करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं। हजारों पुस्तकें रोज छपती हैं। तरह तरह के अक्षरों में हजारों की तादाद में रोज ही समाचार पत्र छपते रहते हैं। इन सब के मूल में है अक्षर। देखिए क्या बताया गया है यहाँ पर। कहा गया है कि जिस पुस्तक को हम पढ़ रहे हैं वह भी अक्षरों से बनी हुई है और जितनी भी पुस्तकें हैं वह सब अक्षरों से बनी हुई हैं। तरह तरह के अक्षर होते हैं। जैसे आप देखते हो इंग्लिश की पुस्तक जब हम पढ़ते हैं उसमें जो अक्षर हैं जिन्हें हम अल्फ़ाबेट बोलते हैं वो इंग्लिश है, इसलिए उसे अल्फ़ाबेट बोलते हैं। HINDI में हम अक्षर बोल देते हैं। इसी तरह से अलग-अलग तरह की पुस्तकें अलग-अलग तरह के अक्षरों में लिखी जाती हैं और दुनिया में करोड़ों पुस्तकें अब तक छप चुकी हैं और इसी तरह की अन्य बातें यहाँ पर बताई गई हैं। हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि यदि अक्ष आदमी को अक्षरों आदमी अक्षरों को न जानता तो आज इस दुनिया का क्या हाल होता। कोई कह सकता है हम अक्षरों को अनादिकाल से जानते हैं। अनादिकाल का मतलब होता है जो हमेशा से मौजूद हो। अक्षरों का ज्ञान हमें कब किसी ईश्वर से मिला है। मतलब जब हम कहते हैं ना ये तो हमेशा से मौजूद है, इसका मतलब होता है कि हम ये कह रहे हैं कि ये ईश्वर ने बनाया है। तो जैसे हम कई बार कह देते हैं कि सूर्य अनादिकाल से है। तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि अक्षर अनादिकाल से है? तो नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि अक्षरों को खुद मनुष्य ने बनाया है। तो चलो पढ़ते हैं आगे। पुराने ज़माने के लोग सचमुच ही सोचते थे कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने की है। तो देखा यहाँ पे कितनी महत्वपूर्ण बात बताई गई है कि पहले लोग यही सोचा करते थे कि अक्षर भी ईश्वर ने ही बनाए हैं, लेकिन आज हम जानते हैं कि अक्षरों की खोज किसी ईश्वर ने नहीं बल्कि स्वयं आदमी ने ही की है। अब तो हम यह भी जानते हैं कि किन अक्षरों की खोज किस देश में किस समय में हुई। जैसे इंग्लिश की बात करें तो यूरोपीय देशों की बात करते हैं और वहीं Hindi की संस्कृत के शब्दों की बात जब हम करते हैं तो हम भारतवर्ष की बात करते हैं। इस तरीके से ये थी आज की हमारी वर्कशीट जिसमें अक्षरों के बारे में हमें काफ़ी चीज़ें बताई गई हैं। तो चलो देखते हैं आज हमने क्या सीखा। अक्षरों की खोज किसने की है? तो अक्षरों की खोज स्वयं मानव ने की है। उसके बाद हमें कुछ चित्र दिए गए हैं दूसरे प्रश्न में और हमसे कहा गया है कि ये संकेत हैं और इन संकेतों को देखकर हमें बताना है। दरअसल अक्षरों से पहले सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया जाता था और उसमें जो निशान होते थे उसे देखकर बात को समझना होता था। तो यहाँ पर फिलहाल ये संकेत दिए हैं जिनका मतलब हमें बताना है। तो सबसे पहले में देख सकते हो आप कि एक चित्र है जिसमें बच्चा, बच्चे के चलने का निशान है। तो ऐसा निशान वहाँ बना होता है जहाँ पर स्कूल होता है। उसके बाद दूसरा चित्र है जिसके अंदर गोल दिखाया गया है, ये गोल चक्कर को दिखाता है। आपको याद है हम रास्ते में कभी जा रहे होते हैं तो बीच में गोल चक्कर पड़ते हैं, तो ये उसे दिखाता है कि गोल घूम कर जाएं। उसके बाद जो ये निशान है वो है दाएं हाथ पर मुड़े, यानी आपके दाएं हाथ पर मोड़ है। और ये दूसरा निशान जो है ये है बाएं हाथ पर मोड़ है। आपको दिखाई दे रहा है ये तीर का निशान बाईं ओर है। अब अगला प्रश्न, आपके घर में या आसपास कौन-कौन से काम लिखकर किए जाते हैं बताइए। तो ऐसे बहुत सारे काम हैं, जैसे सामान खरीदने जाते हैं तो सूची बनाते हैं, घर में हिसाब करते हैं तो उसे लिखकर करते हैं, और पत्र भेजते हैं किसी को। आजकल तो इंटरनेट मोबाइल से हम फ़ोन पर मैसेज करते हैं, सब लिखकर ही होता है। इसके अलावा बहुत सारे काम हैं, फिलहाल मैंने इतने लिखे हैं, आप चाहें तो इसमें और जोड़कर लिख लीजिए। फिर उसके बाद अगला प्रश्न है, पाठ में अक्षरों के बारे में जिस तरह बताया गया है, आप अपने विद्यालय के बारे में बताते हुए दस वाक्य लिखिए। तो मैंने आपके यहाँ कुछ लाइनें लिखी हैं, कुछ पंक्तियाँ, वाक्य, और आप इसमें कुछ और ऐड करके लिखना चाहते हैं, जोड़कर लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिएगा। ये है हमारे चौथे प्रश्न का उत्तर। तो ये थी आज की वर्कशीट जो बहुत सारी नॉलेज के साथ हमारे सामने मौजूद है।
और फिर मिलेंगे ऐसी अच्छी वर्कशीट्स के साथ, लेकिन तब तक के लिए आपको करना यह है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपकी वीडियो के नीचे एक रेड कलर का निशान, उस पर लिखा है सब्सक्राइब, क्लिक कर दीजिए, उसका कलर चेंज हो गया, मतलब चैनल हो गया है सब्सक्राइब। और ज्ञान बांटने से बढ़ता है। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलें फिर मिलेंगे ऐसी अच्छी सी प्यारी सी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। नमस्कार और धन्यवाद।